Assalam O Alaikum, welcome back to English with Bilal. This is Bilal Qasim at English with Bilal. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है past Continuous पर, और past Continuous सीखेंगे आज हम इस वीडियो में। तो चलें बढ़ते हैं हम सिचुएशन या फिर यूजेज की तरफ कि कब कहाँ past Continuous को हम English में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यूजेज हमारे सामने है, यूजेज देख लेते हैं पहले। We use it for an action which was going on in the past unless it was interrupted. Temporary action at any specific time in the past. अब क्या कह रहा है ये यूजेज, तो सबसे पहले हम यूजेज को थोड़ा सा देख लेते हैं। देखें, past Continuous को हम past के इस तरह के एक्शंस को बताने के लिए इस्तेमाल करते हैं जो past में किसी एक मखसूस टाइम पर कंटिन्यू था, जारी था, चल रहा था। ठीक है, ज़्यादातर जो हम past Continuous को English में इस्तेमाल करते हैं तो वो इस तरह के सवालात के जवाब में हम past Continuous को इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आप क्या कर रहे थे, ठीक है, आप क्या कह रहे थे, आप क्या खा रहे थे, आप कहाँ जा रहे थे। अब ये इस तरह के सवालात हैं, तो इस तरह के सवालात के जवाबात जब हम English में देना चाहते हैं तो तब हम past Continuous का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो ऐसा एक्शन जो past में किसी एक स्पेसिफिक मोमेंट में, एक लम्हे में जारी था, चल रहा था। जैसे कि मैं आपसे पूछूं आप क्या कर रहे थे, ठीक है, अभी की बात नहीं हो रही है, past की। अब मुझे टाइम भी बताना पड़ेगा कि आप क्या कर रहे थे, तो भैया कब, आप कल रात क्या कर रहे थे, ठीक है, तो अब आप कह सकते हैं कि मैं कल रात अपने फ्रेंड्स के साथ चैटिंग कर रहा था। सवाल पूछा जब ही हमने जवाब दिया। ठीक है, तो past के ऐसे कंटीन्यूअस एक्शन जो past में कंटिन्यू थे, जारी थे, और उन एक्शंस को हमें अगर English में बताना है तो वो हम past Continuous की मदद से बता सकते हैं। ठीक है, और temporary action at any specific time, तो क्या मकसद या क्या मतलब अनलेस इट वाज इंटरप्टेड, ये भी समझ लेते हैं। ठीक है भाई, ऐसा कंटीन्यूअस एक्शन जो past में जारी था, चल रहा था, कंटिन्यू था, वो कब तक कंटिन्यू रहेगा भाई? कभी ना कभी तो उसको रुकना पड़ेगा ना। कंटीन्यूअस एक्शन ऐसा एक्शन जो कि भाई कंटिन्यू था, जारी था, चल रहा था, तो भैया ये कब तक चलता रहेगा? क्या चलता ही रहेगा भाई, हमारे बुढ़ापे तक चलता रहेगा? नहीं।
तो ये कब रुकेगा? अब हमने ये समझना है कि ये कंटिन्यूअस एक्शन जो जारी था, चल रहा था, तो ये रुकेगा कब? तो इस तरह के जो कंटिन्यूअस एक्शन है ये तब रुकते हैं जब इन एक्शंस में कोई मुदाखलत हो जाए। मुदाखलत यानी कि कोई इंटरप्शन या फिर इंटरफेरेंस हो जाए, तब तक ये काम कंटिन्यू रहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर मैं कल खाना खा रहा था। अब खाना जब मैं खा रहा था तो भाई मेरा खाना खाने का ये जो काम है ये कब तक कंटिन्यू रहा? ये तब तक कंटिन्यू रहा जब तक मेरी प्लेट में खाना था। ठीक है, अब खाना जब मैं खा के ख़त्म कर चुका हूँ तो मेरा ये खाना खाने का जो काम जो जारी था, कंटिन्यू था, ये भी रुक जाएगा। आई कहानी समझ में? इसको एक और मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं और वो भी टाइमलाइन के ज़रिए से। तो टाइमलाइन आप लोगों के सामने मौजूद हैं, तो चलें टाइमलाइन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, ये रहा हमारा प्रेजेंट। ठीक है, इसके बाद का जो कुछ भी है ये सब फ्यूचर हो गया। अब प्रेजेंट से पहले का जो कुछ भी है वो सब का सब क्या है, हमारा past है। ठीक है, अब उस past में ऐसा एक्शन जो कंटिन्यू था, ठीक है, जैसे लेट सपोज कल मैं दोपहर तीन बजे कराची आ रहा था, ठीक है, कंटिन्यूअसली कराची आ रहा था, ट्रेन के ज़रिए, जहाज़ के ज़रिए या फिर कार के ज़रिए, किसी भी ज़रिए से मैं कराची वापस आ रहा था। अब मेरा ये जो आने का काम है ये कंटिन्यूअसली चल रहा था, कब, किस वक्त, ठीक है। लेट सपोज कि अभी जो है वो प्रेजेंट टाइम में रात के दस बज रहे हैं, ठीक है, रात के दस बज रहे हैं। अब हम इसको थोड़ा सा पीछे ले जाते हैं टाइम फ्रेम को हमारे। ये हो गई कल रात, ठीक है, रात के बाद आ गई शाम, ठीक है, ये आ गई इवनिंग, ठीक है। अब इवनिंग की बात नहीं हो रही है, आफ्टरनून की बात हो रही है, तो ये आ गए हम आफ्टरनून पर, और आफ्टरनून एट थ्री पी एम, ठीक है, यहाँ पर क्या कितने बजे भाई, तीन बजे। अब ये तीन बजे, ये समझ लें पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक ये तीन है, ठीक है, ये पूरे एक आवर का ड्यूरेशन हो गया, दो बजे से लेकर तीन बजे का वन आवर ड्यूरेशन। इसको थोड़ा सा जूम करके देखते हैं, ठीक है। अब मैं कल तीन बजे, मैं कल तीन बजे कराची आ रहा था, ठीक है। अब आ रहा था, मेरा ये जो आने का काम है ये कंटिन्यूअस था, ठीक है। तीन के बाद चार बजेंगे, ये लें चार। अब ये तीन और चार ये तीन और चार के दरमियान का जो टाइम है, मैं इस टाइम की बात कर रहा हूँ कि इस स्पेसिफिक मखसूस टाइम पर मैं कराची आ रहा था, ठीक है। और क्या ये मेरा परमानेंट एक्शन है, मतलब कराची आने का जो एक्शन है क्या ये मेरा परमानेंट है, मतलब रिपीटेड एक्शन है। परमानेंट से मुराद ये है कि रिपीटेड एक्शन है कि क्या ये दिन में दो तीन बार हो रहा है, रिपीट हो रहा है, क्या ये रोज़ाना हो रहा है, तो नहीं। इसलिए इस तरह के past Continuous Tenses को हम टेम्प्ररी एक्शंस कहते हैं। और ये एक्शन कब रुकेगा, ये एक्शन जो कि कंटिन्यू है तो रुकेगा कब भाई, रुकेगा भी ना, ठीक है। जैसे कि हमने हमारे यूजेज में पढ़ा है कि ऐसा कंटिन्यूअस एक्शन जो past में कंटिन्यू हो और कब तक कंटिन्यू हो, जब तक कि इसमें कोई मुदाखलत ना हो जाए। तो अब जब मैं कराची आ रहा था, जब मैं कराची पहुंच जाऊंगा तो क्या ये एक्शन आने का, यानी कराची आने का जो एक्शन है, इसमें मुदाखलत हुई? जी बिल्कुल हो गई। क्यों? क्योंकि मैं पहुंच गया कराची। अब जब मैं कराची पहुंच गया हूं तो इसका मतलब अब मेरे काम में, अ, जो है मुदाखलत हो गई और ये जो मेरा कराची आने का काम है ये रुक गया, ठीक है, ये रुक गया, बिल्कुल रुक गया। क्यों? क्योंकि इसमें हो गई मुदाखलत और ये हमारा एक्शन टेम्प्ररी एक्शन है, टेम्प्ररी काम है। इस तरह के टेम्प्ररी एक्शंस को अगर हमें English में बताना है तो हम कौन सा टेंस यूज़ करेंगे? जी हाँ, बिल्कुल आप समझ गए हैं कि हम past Continuous का इस्तेमाल कर, करेंगे, ठीक है। तो चलें बढ़ते हैं इसके फार्मूला की तरफ, ठीक है, स्ट्रक्चर की तरफ के फार्मूला या स्ट्रक्चर पैटर्न क्या होगा, जो भी आप समझें, ठीक है, फार्मूला, स्ट्रक्चर या फिर पैटर्न जो भी आप कहते हैं। अ, मैं सिंपली इसको फार्मूला कहूँगा, ठीक है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा इजी लगता है और मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए भी यही इजी है। तो चलें चलते हैं फार्मूला की तरफ और फार्मूला के बाद हम इसके कुछ सेंटेंसेस भी देखेंगे और वीडियो को एंड तक लाजमी देखें क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको एक छोटा सा होमवर्क देने वाला हूं आज, ठीक है। तो ये रहा फार्मूला हमारे सामने। सबसे पहले आ जाएगा सब्जेक्ट, ठीक है। past Continuous की बात हो रही है तो कंटिन्यूअस के लिए जो हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं वो है वॉज वर्ब, फिर इसके बाद वर्ब प्लस आईएनजी। याद रख लें, जब कभी भी वर्ब की आईएनजी फॉर्म देख लें, समझ लें वो Continuous Tense है, या फिर जब कभी भी Continuous Tense की बात हो तो भैया वर्ब की आईएनजी फॉर्म आंखें बंद करके लगा दो। क्या करोगे? आंखें बंद करो और लगा दो, समझ गए? ठीक है भाई, आंखें बंद करके लगा देना है क्या, वर्ब की आईएनजी फॉर्म और आपका ऑब्जेक्ट। ये बन गया हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस, ठीक है। नेगेटिव सेंटेंस में क्या होगा? Subject plus was were plus not plus verb ING plus object, ठीक है। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में वॉज और वर पहले आ जाएंगे, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब की आईएनजी फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट। और क्वेश्चन मार्क लिखते वक्त भूलना मत, ठीक है। जब लिखेंगे तब नहीं भूलना, क्योंकि बोलने में तो क्वेश्चन मार्क नजर ही नहीं आएगा भाई, ऑब्वियस है यार, ठीक है। अब वॉज और वर हमारे पास दो हेल्पिंग वर्ब हैं, तो भैया कब कहाँ कौन से सब्जेक्ट के साथ वॉज लगेगा और कौन से सब्जेक्ट के साथ वर लगेगा, तो ये भी देख लें, ठीक है। विद यू, वी और दे वी यूज वर, ठीक है। यू, वी और दे के साथ हम वर लगाएंगे, ठीक है। जैसे you were, we were, they were. With I, he, she, it, I, he, she, it के साथ हम वॉज लगाएंगे, ठीक है। जैसे I was, he was, she was, it was. Clear, ठीक है। अब आ जाते हैं कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस की तरफ, ठीक है। फिर इसके बाद मैं दूंगा आपको एक छोटा सा होमवर्क। अब आ जाते हैं एग्जाम्पल्स की तरफ, तो एग्जाम्पल्स देख लें। जैसे कि मेरा फर्स्ट सेंटेंस है I was recording a lecture for you, I was recording a lecture for you. अब ये सेंटेंस मैं कब, किस सिचुएशन में कह सकता हूं? जब मुझसे कोई पूछे कि भाई कल आप क्या कर रहे थे, तो मैं जवाब दूंगा I was recording a lecture for you, ठीक है। अब he was riding a horse, he was riding a horse, भाई कल शाम वो क्या कर रहा था? तो कल शाम he was riding a horse, वो घुड़सवारी कर रहा था। कल शाम वो घुड़सवारी कर रहा था, ठीक है। She was reading a newspaper, she was reading a newspaper, कल सुबह वो क्या कर रही थी? She was reading a newspaper, ठीक है। Second last, second last example, they were learning English at English with Bilal, ठीक है भाई। आ, कल दोपहर वो मोबाइल में क्या कर रहे थे? They were learning English at English with Bilal, ठीक है। अब बारी आ जाती है होमवर्क की, और ये जो लास्ट वाला जो सेंटेंस आप देख रहे हैं यू वर फिर ब्लैंक, तो भैया ये ब्लैंक आपने फिल करना है, नीचे कमेंट बॉक्स में फिल करके मुझे बताएंगे। जैसे आपसे कोई भी सवाल पूछ लिया जाए कि कल सुबह 10 बजे आप क्या कर रहे थे, ठीक है, कल रात, अ, आप अपने दोस्तों के साथ कहाँ जा रहे थे, ठीक है, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। और होमवर्क आपने भैया नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने का है, ठीक है। कल शाम आप कहाँ खेल रहे थे, ठीक है, ये होमवर्क कंप्लीट करके आपने नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे भेजना है ताकि मैं समझ सकूं कि भाई आपका ये जो कॉन्सेप्ट है past Continuous का ये कम्प्लीटली क्लियर हो गया है। क्योंकि मुझे यकीन है कि अब इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो भी डाउट्स या फिर जो भी प्रॉब्लम्स थी वो सब की सब प्रॉब्लम्स और डाउट्स क्लियर हो गए होंगे past Continuous के हवाले से। आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है, या फिर इसको नोट डाउन करना है तो आप अपने नोटबुक में इसको नोट डाउन कर लें, ठीक है। आज की इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त और इस एक स्लोगन के साथ, अगर होना है English में ब्राइट तो करो English with Bilal को सब्सक्राइब।